बहुत पुराने ज़माने की बात है, एक आदमी अपने परिवार के साथ एक छोटे से गांव में रहता था। जब उसके बच्चे छोटे ही थे कि माँ की मृत्यु हो गई। बच्चों की देखभाल के लिए पति को दूसरी शादी करनी पड़ी। कुछ सालों के बाद सौतेली माँ भी दो बच्चों की माँ बन गई। अब चारों भाई बहन एक साथ रहते थे। कुछ समय के बाद सौतेली माँ एकदम बदल गई। वह अपने बच्चों को अच्छा खाना खिलाती, अच्छे रंगीन कपड़े पहनाती और सौतेले बच्चों को पुराने कपड़े पहनाती। कुछ दिनों बाद सौतेली माँ ने उन्हें सूखी रोटी देकर गायों के ग्वाला भेजना शुरू कर दिया। अब वे दिन भर ग्वाला जाते और भूखे प्यासे शाम को घर आते। ऐसे समय में उन्हें अपनी माँ की बहुत याद आती थी। एक दिन दोनों बच्चों ने अपने हाथ की सूखी रोटी अपनी काली गाय को देते हुए कहा, माँ, तुम हम पर ऐसी ही दया करो जैसी हमारी माँ हम पर करती थी। इतना कहना था कि गाय के थनों से दूध निकल आया। दोनों बच्चों ने खुश होकर भरपेट दूध पिया। अब वे रोज हाथ की रोटी उसे देते और गाय उन्हें भरपेट दूध पिलाती। इससे वे खुश रहते थे और उन्हें ग्वाला जाना भी अच्छा लगने लगा। कुछ ही दिनों के बाद सौतेली माँ ने बच्चों के चेहरों पर लाली देखी तो आश्चर्य में पड़ गई। उसे अपने बच्चों पर बड़ी दया आई कि वे तो दुबले पतले ही थे। दूसरे ही दिन से उसने अपने बच्चों को भी सूखी रोटी देना शुरू कर दिया। दो तीन सप्ताह बाद उसने देखा कि बच्चे हट्टे कट्टे होने के बदले कुछ ज़्यादा ही दुबले पतले दिखाई देने लगे। अब माँ थोड़ी उलझन में पड़ गई। उसने अपने एक बच्चे को इसका राज जानने के लिए भाइयों के साथ ग्वाला भेजा और कहा कि वह ध्यान दे कि भाई दिन में क्या खाते हैं। दूसरे दिन तीनों भाई गायों को लेकर जंगल की ओर निकल पड़े। गायों ने आराम से चारागाह में घास चरी। दोपहर का समय होने को आया। बच्चों के पेट भूख से कुलबुलाने लगे, पर उन्हें हिम्मत नहीं आ रही थी कि गाय से दूध मांगे। उन्हें डर था कि उनका सौतेला भाई माँ से चुगली न कर दे। भूख सहन से बाहर होने पर वे भाई से बोले कि हमारी काली गाय हमें दूध देती है, इसी से हम अपनी भूख मिटाते हैं। यह बात तुम किसी को मत बताना। भाई ने कहा, मैं इस बात को किसी से नहीं कहूँगा, चिंता मत करो। अब दोनों भाई खुश हुए और अपनी रोटी गाय को देते हुए बोले, ओ प्यारी माँ, हम पर ऐसी दया करो जैसी हमारी माँ हम पर करती थी।
ऐसा सुनते ही गाय ने तीनों भाइयों को पेट भरकर दूध पिलाया। शाम होने पर तीनों भाई गायों को लेकर घर आए तो माँ ने अपने बेटे से पूछा, तुमने चारागाह में क्या खाया? बेटे ने कहा, हमने वही खाया जो तुमने हमें दिया था। वह तो ऐसा भी नहीं था जैसा खाना कुत्तों को मिलता है। ऐसा सुनकर माँ को बड़ा बुरा लगा। अब बेटी भाइयों के साथ चारागाह में गई। दोपहर होने को आई, बच्चों को भूख लगने लगी। उन्होंने पिछले दिन की तरह ही बहन से भी कहा, प्यारी बहन, तुम किसी से भी मत कहना कि हमें खाना कैसे मिलता है। बहन ने भरोसा दिलाया कि वह किसी से नहीं कहेगी। अब भाई गाय के पास गए और अपने हाथ की सूखी रोटी देते हुए बोले, ओ प्यारी माँ, हम पर ऐसी ही दया करो जैसी हमारी माँ करती थी। उस दिन गाय ने उन्हें ढेर सारा खाना दिया। सबने पेट भरकर खाया। लड़की ने थोड़ा सा खाना अपनी चुन्नी में छिपा लिया। घर पहुंचते ही माँ ने पूछा कि तुमने चारागाह में क्या खाया? बेटे ने उत्तर दिया, मेरी चुन्नी से पूछो, मुझसे नहीं। माँ ने चुन्नी देखी तो उसमें खाना था। माँ ने पूछा, यह कहाँ से आया? बेटी ने माँ से कहा कि इसका जवाब चुन्नी दे रही है कि खाना गाय ने दिया था। यह जानकर माँ को बड़ा गुस्सा आया कि सौतेले बच्चे चारागाह में मजे कर रहे हैं। उसने काली गाय को ही मारने की ठान ली। उसने बीमार होने का बहाना करके वैद्य से कहा कि वह उसके पति से कहे कि काली गाय का मांस खाकर ही वह अच्छी हो सकती है। वैद्य ने ऐसा ही किया। उसके पति ने कहा कि उनके घर की काली गाय को ही मारना होगा। बाप ने तुरंत ही बच्चों को समाचार भेजा कि माँ को बचाने के लिए उन्हें काली गाय को मारना होगा। उसे लेने वे चारागाह में आ रहे हैं। यह सुनकर दोनों बच्चे गाय के गले में हाथ डालकर रोने लगे। तभी बाप व बेटा चारागाह में आ पहुँचे। उसने गाय के गले से लिपटे बच्चों को हाथों से हटाकर उन्हें दूर किया और घर को चल पड़े। बच्चे भी पीछे पीछे घर आए और पिता से कहा, पिताजी, इसे नहीं मारे, नहीं तो हम फिर से बिना माँ के हो जाएंगे। उनकी बात पर सबने उनकी खिल्ली उड़ाई और उस समय गाय को मार दिया गया। माँ ने उसका मांस खाया, उसके पति व बच्चों ने भी खाया, लेकिन दोनों भाइयों की आंखों से आंसुओं की धार बहती रही। वे कुछ भी नहीं बोले और जो मांस उन्हें मिला उसे वे अपने खेत में ले गए। इसके बाद आसपास की लकड़ी इकट्ठा करके उसका दाह संस्कार किया। उससे जो राख बनी उसे अपने चारागाह में ले गए। वहाँ उन्होंने एक गड्ढा खोदा और जो अस्थियाँ बची थी उन्हें वह राख को दफना दिया। दूसरे दिन से दोनों भाई फिर से ग्वाला जाने लगे। फर्क इतना ही था कि काली गाय उनके साथ नहीं थी। वे रोज चारागाह में अपनी गाय की अस्थियों के पास जाकर प्रेम के दो आंसू बहाकर दूसरी गायों के साथ घर लौट आते।
एक दिन हमेशा की तरह वे चारागाह में पहुँचे तो देखा कि अस्थियों की जगह पर एक सुंदर घृत कुमारी का पौधा खड़ा था। वे आश्चर्य से उसके पास गए और उसकी लंबी लंबी पत्तियों को सहलाने लगे। तभी उस सुंदर पौधे ने उन्हें अपनी गोद में ले लिया और खाने की बौछार कर दी। दोनों भाई उस पर लिपटे हुए बोले, हमारी माँ कभी गाय बनकर आती है, कभी एलोवेरा की बहार बनकर आती है। माँ कितनी अच्छी होती है, क्यों है ना? कहकर दोनों भाई हंसने लगे। कहते हैं कि उसके बाद वे दोनों भाई अपनी सौतेली माँ के पास नहीं गए। उसी घृत कुमारी ने उनका पालन पोषण करके उन्हें बड़ा बनाया।
कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए।